नमस्काल दर्शक मिदर आती थी मां फरी एकवार आपनों स्वागे छे दर्शक मिदर आती थी कारेकरम में टलेवो कारेकरम के जे कारेकरम मां विशिष्ट व्यक्तितों साथ आपनी मुलाकात करागे छे और आजे हमारा स्टूडियो मा हाजर छे कदा दर्शक में तो याद है आपने एक दर्शका पहलानो जो समय याद करो तो एक स्वदेशी अभियान समगर हिंदूस्तानी अंदर एक वाइबरंट अभियान कही शगयते है तो अभियान चालियो तो और जना करने हिंदूस्तानी हो स्वदेशी तरफ ती जे क्या को वड़ी गया था विदेशी बस तूँ तरफ तेने पाच्छों लावानों एक प्रहत न करे हो तो जे कही शगा है कि महा यग न करे हो तो जमने राजीव दिक्षिजी सबसे पहले तो पूछना चाहूंगा कि कहा गूम हो गए थे राजीव जी तरस रही थी आखे राजीव जी को देखने के लिए स्वदेशी की बात जो नशा आपने मतलब चड़ाया था खास करके बोलू हर एक इनसान उस वक्त 92 अगर मैं गलती नहीं करता हूँ तो 1992 से आपका अभियान शुरू हुआ था कहां चले गए थे राजीव जी मैं कहीं नहीं चला गया था यहीं भारत में था बस इतना ही था कि अभियान हमने गुजरात से शुरू किया पिछले कुछ साथाट साल में दक्षण भारत में चला गया करनाटा कांधरा तमिलनाडू केरण तो इस तरफ आना जाना मेरा कम हो गया तो इसलिए आपको लगता है कि गुम हो गया मैं गुम नहीं हुआ इसी भारत पर था अब यह समस्या यह है कि भारत बहुत बड़ा देश है इतना बड़ा देश है कि यूरोप जैसे 20-25 देश इस पर सपा जाए तो इसलिए कभी एक इलाके में अभियान जादा होगा तो दूसरे में थोड़ा कम हो गया चीज भी ऐसी नहीं है कि सिर्फ लकड़ी घुमाई और जाके परिवर्तन आ जाता है वक्त लगता है ग्राउंड नेटवर्क के इतना बहुत जरूरी होती है कि इतने सालों से जो कहीं न कहीं स्तर जमा हुआ है विदेशी अटेक आकरमन जो हुआ था विदेशी चीजों का, विदेशी संसकूरती का सड़नली एक दो सेकंड में तो चेंज नहीं हो सका एक दो वीक में भी चेंज नहीं हो सकता क्या बेजिक फंडागीं लोगों को में याद दिराना चाहूंगा दर्शक में आपने बता विदू के खास करें अत्यानी जनरेशन छे आह 18, 17, 18 यर्स ना यूथ ने कदाच ख्याल नहीं होए कि 92 to 96 जे प्रमाणा अभ्यान चला विए तो तेनी अंदर राजीव जी ये बेलकुल एक करांती करिया दी अन्य घणा बधा लोकों एमनों वक्तव या सामब्रया बाद अन्य लॉजीकल जे मैं आर्ग्यूमेंट करें आता तेना बाद घणा बधा लोकों विदेशी वस्तों नों त्याग करें तो अगे मैं बात पर आता हूँ कि क्या फंडामेंटल जो खास करके आपकी जो आर्ग्यूमेंट्स थे हमारा सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट ये है कि आजादी मिलने के बाद इस देश में अंग्रेजी अंग्रेजियत और विदेशी के प्रतिम मोह क्यों होना चाहिए आजादी के पहले हम अंग्रेजियत में फसे हुए थीक है आजादी के पहले हम मजबूर थे अंग्रेजी सामान ने इस देश में जादा बिक्ता था क्योंकि नीतियां इस तरह की बना रखेती अंग्रेजों में कि भारत में अंग्रेजी माल जो है वो टैक्सरी होगा और स्वदेशी माल पे टैक्स होगा तो इसलिए जादा अंग्रेजी माल बिक्ता था तो सारे क्रांतिकारियों का एक सपना था कि आजादी जैसे ही मिलेगी तो ये अंग्रेजी माल मिलना तो बंद हो जाएगा भारत में इस वदेशी की तरफ हम बढ़ेंगे लेकिन आजादी मिलने के 62 साल के बाद भी हालत वही है पहले एक इस इंडिया कंपनी का माल बिक्ता था अभी साड़े चार हजार विदेशी कंपनीों का माल बिक्रा है तो इसलिए हमारा दो लॉजिक यह है कि भई आजादी आई है तो उसको सही अर्थों में आजादी स्थापित होनी चाहिए और स्वदेशी की तरफ देश को बढ़ना चाहिए तो हमारा ये मानना है कि फालतू में विदेशी सामन खरीद कर हम लापो करोर रुपए अपना भेजते ही रहे विदेश को जो अंग्रेजों के जमाने में जाता था आज भी वही जाए मैं आपको कुछ आंकड़ों में बताऊं तो अंग्रेजों के जमाने में इस्ट इंडिया कमपनी के ओफिशल फिगर्स है कि वो हर साल यहां से सतर करोड रुपए लेके जाते थे यह रुपए में मैं बात कर रहा हूं तब जब तीन सो गुने से जादा रुपए में इंफलेशन आ चुका है तब से लेके आज तक तो अगर वो इंफलेशन को साथ में रखे हैं तो मान लीजे 21,000 करोड रुपए के आसपास और जाते थे साल नगे अब आजादी के 62 साल के बाद करीब 200,000 करोड रुपए बाहर जा रहा है तो उल्टा हो गया मामला आजादी के पहले हम जदा स्वदेशी थे आजादी के बाद जदा विदेशी हो गए तो हमको स्वदेशी की तरफ जाना है यह हमारा सबसे बड़ा लॉजिक है कि अपना पैसा बाहर क्यों जाना चाहिए और वो भी ऐसी चीज बस्तूओं को खरीदी करके जो हम बनाते है राजी जी कई बार आपके उपर आक्षे भी लगता है कि हिंदुस्तान की जो बड़ी कंपनी है खास करके इंडियन कंपनी जे उनके एज़न्ट है राजी उदिक्षिति अगर यह आरोप लगता है तो मुझे तो बहुत खुशी है क्योंकि हिंदुस्तानी कंपनियों की अगर वकालत मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा चलो बहुत अच्छे अगर विदेशी चीज के आप खिलाफ है विदेशी संस्कूरूति के आप खिलाफ है विदेशी चीजों जिस तरह से ग्लोबलाइजेशन हो रहा है राजयो जी कही न कहीं लगता है कि आउट ओफ डेट बात ये लगती है सोदेशी चीजों का जो भी उपभूगता है वो सोदेशी चीजों का इस्तेमाल करें लेकिन जिस तरह से ग्लोबलाइजेशन हो आए एक कंट्री दूसरे कंट्री को मदद भी कर रहा है कहीं न कहीं टेक्नोलोजी का ट्रांसपर भी होता है हिंदुस्तान की टेक्नोलोजी बाहर जाती है बाहर की टेक्नोलोजी यहां आती है कि आपको लगता है कि ये बेजिक फंडामेंटल कहीं गलती है एक जमाने में ये लोजिक सही था जिस तरह से आज globalization इतनी मतलब इतना बड़ा ब्रॉड वे में अगर फेल रहा है उस वक्त कहीं ना कहीं हमको ये बिलकुल ये हमारी जो टिपिकल डिमांड है सिर्प स्वदेशी उसमें कई compromise करना चाहिए डूफिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फि इसी globalization के कारण और यूरोप की अर्थव्यवस्था भी ध्वस्त हो चुगी है यूरोप और अमेरिका में इतना बड़ा recession है जो 1930 के बाद कभी आया नहीं अब तो वो recession ही नहीं है वो depression में convert हो गया है अब अमेरिका में जानते हैं क्या हो रहा है स्वदेशी की बात हो रही है बरा को मामा जो राश्रपती चुनकर आये हैं अमेरिका में वो तो स्वदेशी के नारे पे चुनके आया है उनका नारा पता है क्या है यूरोप के देशों में ये नारा चल पड़ा है फ्रांस में चल रहा है डच लोग अपना इसी तरह का स्वदेशी करण का काम कर रहे तो दुनिया के जो देश जो पहले globalization में champion माने जाते थे अब उनको स्वदेशी की तरफ आना पड़ रहा है क्योंकि उनकी अर्थव्यवस्था कतम हो चुकी है हम ये गल्ती ना करें globalization में अपनी अर्थव्यवस्था को कतम करने का और मेरा ये मानना है कि अगर अमेरिका में be American by American चल रहा है तो भारत में क्यों नहीं चलना चाहिए be Indian by Indian क्योंकि हमारी अर्थ में वस्ता भी धीरे धीरे दोस्तोली की तरफ बढ़ जाएगी अगर हम इस globalization को रोकेंगे नहीं इसको चेक नहीं करें globalization को रोकने की बात करें लेकिन यहां मैं आपके वानी प्रवाह को थोड़ा रोक रहा हूँ क्योंकि वक्त हो गया है ब्रेक अदर्शन में दो वात करेंशू राजीव दिक्षित साथे परंदुएक नानका विरामबाद विरामध फरियक और सौगच्छ अपनों कारेक रह मती थी माँ बात करेंश आपने स्वदेशी अभ्यान ना प्रणेता राजीव दिक्षित जी साथे राजीव जी ब्रेक से पहले आपने बताया कि पूरा वर्ड जैसे कि आपने बताया कि अमेरिका भी सौदेशी अभ्यान की तरब चल रहा है फ्रांस भी सौदेशी अभ्यान की तरब चल रहा है जर्मनी भी सौदेशी अभ्यान जिस तरह से मंदी का महौल वर्ड के सभी कंट्री को परेशान कर रहा है कैना कि आपको लगता है कि हिंदुस्तान की जनता का एक नेचर है बरसों से अपनी खुद की जो चीज होती है या तो अपने लोगों के द्वारा बताई गई बात को सीधे उनके गले नहीं उतरती लेकिन जब विदेशी पेक में आती है अमेरिका ने स्वदेशी बात की तो हिंदुस्तान को करना चीए आपको लगता है कि अमेरिका ने जब स्वदेशी का राग चेडा है अब हिंदुस्तानी इसी राग पे अलाप लगाएंगे मुझे ये कहते हुए अफसोस है कि भारत में कई वार ऐसा होता है क्योंकि राजीव जी की बात मानी नहीं मानी लेकिन ओबामा ने कहा तो अभी माननी पड़ेगी अभी मैं आपको एक गंबीर बात कहना चाहता हूँ कि जैसे ही बराक ओबामा ने स्वदेशी की बात कहना शुरू किया और पूरी अर्थवेवस्था का इंटर्नलाइजेशन करने की बात की स्वदेशी करन हमारे देश के प्लैनिंग कमिशन के डिप्टी चेर्मेन ने कहना शुरू कर दिया मॉन्टेक सिंग हैलू वालिया ने अभी थोड़े दिन पहले स्टेटमेंट किया जो हमारे अप्लैनिंग कमिशन में डिप्टी चेर्मेन है कि भारत को भी स्वदेशी के रास्ते पे ही चलना पड़ेगा और यह वही व्यक्ति है जिनके बारे में मैं आप से बताओं 1991 में इन्होंने कहा था कि राजीव दिक्षित जैसे लोग गदार हैं जो स्वदेशी की बात करते हैं अच्छा उनका स्टेटमेंट बतल गया है अब 1991 में मॉन्टेक सिंग अहनुवालिया ग्लोबलाइजेशन के बहुत बड़े चेंपियन थे इस देश में अब 2009 में कह रहे हैं कि भारत को भी स्वदेशी के रास्ते पे चलना पड़ेगा इतना बड़ा परिबरतन इन में कैसे आ गया वो बड़ा कारण है बड़ा कोबागा जब विदेश में होता है तो यहां भी लोगों की थोड़े से दिमाग बड़ते हैं तो यह एक कारण है यह शायद हमारे देश में पड़े लिखे वर्क का एक बड़ा खराब है लेकिन लेकिन राजीव जी जीस तरह से आकरमन रहा है क्या लगता है कि दिस इजी टू चेंज पुरी सोसाइटी का एक थोड़ प्रोसेस चेंज करना और मुझे मालूम है कि 92 से आपने जो अभियान शुरूप किया थे मैं अगेन बोलता हूँ कि करांती की शुरूआत आपने की थी कितनी सफलता मिली और क्या आप सेटिसफाइड है अपने प्रयास्ता उससे पूरे सेटिसफाइड तो नहीं हूँ लेकिन फिर भी थोड़ा आंशिक रूप में तो हूँ है हमें जो सफलता मिली है अगर हम प्रतिशत में बात करें तो 20 से 25 परसेंट हमें सफलता मिली है राजी जी अगिन मैं आकड़ों पर आजाता हूँ जिस तरह से विदेशी चीजों का आप नाइंटी टू में जब आपने अभियान शुरू किया था मुझे मालूम है कि आपने टार्गेट बनाया था सॉफ्ट रिंग बनाने वाली कंपनी को स्पेसिफिक आप फिगर्स द जब से वो भारत में आये हैं तब से हमने उनकी बैलेंशी टिकटी की है उससे पता चलता है कि एक बोतल वो 70 पैसे में बनाते हैं और बजार में आराम से 12 रुपए की बिग जाती है और पानी जो है वो हिंदुस्तान का है वो अमेरिका से नहीं आता यहीं का पानी है अमेर तो पता चला कि हिंदोस्तान की सॉफ ड्रिंग बनाने वाली दो बड़ी अमेरिकन कमपनियों के अच्छा उनी कमपनियों के हमने यूरोपियन ब्रेंड मगाए अमेरिकन ब्रेंड मगाए तो वहां पर बहुत सेफ है वहां का जो पीएच लेवल है सॉफ ड्रिंग का अमेरिका का वो करीब करीब आप समझ लो 6.5 के असपास है 6.5, 6.8 और हिंदुस्तान में जो पीएच लेवल है वो 2.4 है अब 2.4 पीएच तो एसिट का होता है जो हम टॉइलेट साफ करने के लिए एसिट इस्तेबाल करते है उसका पीएच 2.4 होता है और यहां पेपसी कोक का पीएच 2.4 है तो यह जो गंभीर बात है इसके लिए हमने सुप्रीम कोट तक लड़ाई लड़ी है राजीव जी को इतने थोस सबूत देने के बावजूद भी राजीव दिक्षित को नेशनल लेवल की चैनल नहीं बूलाती है बात करने कहीं लगता है उनको आपको लगता है कि उनको डर है कि ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनिया उनका एड़ बजेट कम कर दे है यह तो बिल्कुल इसपस्ट है क्योंकि मुझे राश्ट्रिय चैनल वाले बात करते हैं मिलते हैं बात करते हैं उनसे चर्चाएं होती है वो कहते हैं मुझसे कि राजी बाई आपकी बात है तो सब सही है लेकिन हम दिखा नहीं सकते हैं मैं पूछता हूँ क्या प्रॉब्लम क्या जब तुम्हें लगता है कि बात है सही वो कहते हैं कि आप जितनी कठोर भाशा में बोलते हैं और सीधे जो अटेक करते हैं मल्टिनेशनल पे हमारा तो बड़ा बजट उनी के हिस्से का है तो इसलिए छोटे जो चैनल है या लोकल चैनल है जो जादा विदेशी कंपनियों के अड़िस्मेंट पे निर्बर नहीं है आधारित नहीं है वो लोग बुलाते हैं ब सैक्टर हैं जिसको FMCG सेक्टर कहते हैं को किसमें तो सबसे जज्जादा विदेशी कंपनियों नहीं आपाइं है जैसे सीमेंट इंडस्प्री है स्टिल इंस्प्री जो तो हमारी mega industries हैं, बड़ी industries हैं उसमें तो इतना दखल नहीं है. मोटर कार की industry में थोड़ा विदेशी कमपनियों का दखल हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा दखल हुआ है हमारे देश के consumer items में. क्योंकि इनको बनाने का खर्चा बहुत कम आता है. आपको सुनके हिरानी होगी कि एक रूपए में बनने वाले जी चालीस रूपए में विखती है यह हिस्तती है मैं आपको ऐसी कई कॉस्मेटिक्स क्रीम का कॉस्टर अप्रोडक्शन केल्पूरेट करके बता सकता हूँ जो एक किलो बनाई जाएं तो मुश्किल से 20-25 रूपए 50 रूपए का कर्च आएगा और वो एक किलो बेची जा रही हैं 1600 रूपए से 2000 रूपए लेकिन बिके गिना राजिव जी क्योंकि विदेशी जो आपने बताया खास करके ब्यूटी प्रोड़क्स टे उनकी एड़टाइस में दिखा जाता कि वही चीज इस्तेमाल करो तो काली भेंस गोरी भी बन जाती है हिंदुस्तानी प्रोड़क्स जो है सोदेशी उसमें वो ताका दम नहीं है मेरा तो चैलेंज है दुनिया में एक भी क्रीम ऐसी नहीं है जो काले को गोरा बना दे क्योंकि काला होना गोरा होना आपके जेनेटिक मिटीरियल से पहला वेकिन विदेशी क्रीम एड़टाइस में तो बताते थी है एड़टिस्मेंट तो सौ प्रतिशन जूट है ये अकेला हिंदुस्तान दुनिया में ऐसा देश है जहां जूटे एड़टिस्मेंट करने की खुली जूट है हमने कई फेर बनाने वाली क्रीम जो दावा करती हैं कि हम फेर बनाते हैं पहले से गोरा बनाते हैं उन सभी क्रीमों को चार-चार साल भेंस को लगा के देख लिया वो भेंस अभी भी काली की काली है उन क्रीमों का हमने chemical analysis करा लिया chemical analysis करा है तो ऐसा एक भी chemical नहीं है जो शरीर को गोरा बना सके शरीर का काला या गोरा होना हमारे शरीर में हमारा जो DNA material है उस पर fix होता है वो हमारे माता-पिता से fix होता है और DNA material के कारण एक melanin नाम का chemical होता है blood में अगर ये ज़्यादा हो जाएगा तो रंकाला हो जाएगा कम हो जाएगा तो बोरा हो जाएगा बीच में रहेगा तो साउला ज़्यादा हिंदुस्तानियों का बीच का है ना हम काले है ना बोरे है हम साउले है और इसकिन के इसाब से साउली इसकिन सबसे अच्छी होती है काली इसकिन में भी सबसे ज़्यादा chances है cancer होने का और बोरी इसकिन में तो उससे भी ज़्यादा chances cancer होने का जो सावली इसकिन है इसी को अच्छा माना जाता है सारी दुनिया पास साल में ऐसे कोई सुधार नहीं आए जिनकी बाते आपके थुरू आपके शब्दों के थुरू लोगों तक पहुचाए गई थी क्या लगता है कि हिंदुस्तान की कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नहीं चाहती कि हिंदुस्तानी लोग स्वदेशी चीजों का इस्तमाल कर सत्ता के बाहर रहने पर उन्होंने स्वदेशी की बात की लेकिन सत्ता मिलते ही उन्होंने विदेशियों के लिए दरवाजे खोले क्योंकि वो दौर ऐसा था अब उस दौर का दुश्परिनाम हमने देख लिया है और हमने ही नहीं देख लिया अमेरिका और यूरोप में भ देखेंगे कि राजनेतिक पारटियों खुशी के साथ स्वधेशी की तरफ बढ़ेगी अभी तो डॉक्टर मनमहन सिंग स्वधेशी की बात करने लगे उनका एक सीरियस स्पीच हुआ इस देश में अभी थोड़े दिन पहले बड़ा कारिक्रम था यह फिक्की का और यह जो इसमें उन्होंने स्वधेशी की बात करना लिए वो कहने लगे अब मात्मा गांधी के अलावा कोई रास्ता नहीं है हमारे पास और मात्मा गांधी का अदो आपको अभी उम्मीद है कि आने वाले जो भी सरकार होगी आने वाले पांच-दस सालों में ऐसे स्टेप्स लिए जाएंगे जो की स्वधेशी प्रोड़क्ट के लिए लाब करता हूँ नहीं मैं पांच-दस साल की बात नहीं कर रहा हूँ आने वाले पचास साल तक इस देश की पॉलिटिक स्वधेशी के इर्दिगरत भूमें गिया है ठीक है तैंक्यो वेरी माच राजी जी आही है अग कराएगी उसको चलाना पड़ेगा कंसेट उनको लेना ही पड़ेगा एकसेट करना पड़ेगा राजी एक तिखा सवाल है मेरा कि जिस तरह से आपने सोदेशी अभियान चलाया था 92 से 96 तक फुल फ्लेज में चला था कहीं न कहीं सोदेशी प्रोड़क्ट के लिए बनाया गया अभियान राजी जी का प्रोड़क्ट के बारे में जो अभियान था उनको धीरे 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 ऐसा ट्विस्ट किया गया कि विदेशी महिला का स्विकार न किया जाए ऐसा भी तो कहीं टार्गेट सोनिया गांदी पे तो नहीं था उस जमान में हमारा टार्गेट कभी अभयान में कहीं केंदर में नहीं है वहाँ पर कोई भी बैठे सोनिया गांदी बैठे, मनमोहन सिंग बैठे अडवानी जी बैठे या कोई भी बैठे, हमारे लिए वो कोई महत्तुका नहीं है, हमारे लिए विचार महत्तुका है, कारिम महत्तुका जो आपने थोड़ी दिर कान, पहले कान, पचास साल स्वदेशी ही किंद रहेगा, मुझे उम्मीद नहीं है, मुझे विश्वास है, क्योंकि इसके अलावा रास्ता नहीं है हमारे पास, हमारे पास रास्ता क्यों नहीं है, आज़ादी के 62 साल में हमने दो बड़े एक्सपरि तो जैसी उनके यहां सरमुक्तियार शाही का सारा सिस्टम है, वो हमने यहां लाया, और वो पुरी तरह से फेल हो गया, अब उस सिस्टम को करेक्ट करने के लिए हम ग्लोबलाइजेशन की तरह पढ़ गए, 92 से, अब ग्लोबलाइजेशन 2009 में आके फेल कर गया, तो दोनों सिस्टम हमने देख लिए करके, एक एक्स्ट्रीम लेफ्ट और एक एक्स्ट्रीम राइट, एक हमने पूझी बात का सारा करके देख लिया, ग्लोबलाइजेशन में वो फेल हुआ, और वो समाज बात का नेरुजी का फेल हुआ, इसलिए अब तो कोई रास्ता ही नहीं है हम हमारे पास, तीसरा और आखरी विकलत एक ही बचाय वो गांधिवात का है, उसी की तरफ बढ़ना पड़ेगा, और उसी की तरफ बढ़ते हुए हम समस्याएं हल करें। इसी अगर जो भी इनोवेशन हुआ है, उसकी टेकनलोजी की जरूद पड़ेगी, पड़ेगी, पड़ेगी। सिर्फ आइडियोलोजीकल बात करने से मेरे हिसाब से बात नहीं चलेगी। क्योंकि अगर हमें हिंदुस्तान में अगर कोई भी निकलियर टेस्ट भी करना है, कहीं हमें बाहर से लेना पड़ेगा, कोई टेकनलोजी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, अगर स्पेस शटल है, हंड़ेट परसंट स्वधेशी बनाने में शायब टाइम लगेगा, मैं एक बेस्ट एक्जामपल देता हूँ जिस तरह से, फार्मासिटिकल्स कंपनी में, फार इपकी उनिवर्सिटी नहीं है, उनको अच्छा पढ़ने के लिए उनको विदेश में जाना ही पढ़ेगा, क्यों बेजिक मुलभुत स्तर से चेंजिस किया जाएं कि जहां से जो थोट है, रिसर्च इन डैवलॉपमेंट में काम करने वाले जो भी स्टूडन्ट है, उनको सब चीज हिंदुस्तान में, तो शिक्षा, शिक्षा की बात कराओं, शिक्षा में कहीं सुधार की जरूरत है, क्योंकि स्वदेशी जो लास्ट गोल है हमारा, शुरू होता है शिक्षा से, आने वाले दिनों में, जो भी टेक्नोलोजी हमें बनानी है, इनोवेशन करना है, उसके लिए शिक्षा जरूरी है, बेजिक कहीं निव में, शिक्षा में सुधार की जरूरत है, बहुत जरूरत है, मैं आपको दो बातें कहना चाहता हूं, पहली बात ये कहना चाहता हूं, कि जो टेक्नोलोजी है, वो दुनिया में कोई किसी को नहीं देता, मैं आपको जा थे अपर्पियोटर के लिए हमको दुनिया के किसी देश ने टेकनोल besar, हमने खुद बनाया, मनें जो भी टेकनोलबजी है जिसको हाइटेक कहते हैं, वो हर एक देश को अपनी कुद बनानी पढ़ती है दूसरा कोई देश किसी को नहीं देता है शिक्षा में सुधार की बात ज़ाए शिक्षा में सुधार ये करना पड़ेगा कि हम हमारी टेक्नॉलिजी जो अब तक हमने बनाई है बासरट साल में इसको लगातार इंप्रूफ करते रहें उसके लिए R&D के सेंटर समय बड़े एजुकेशनल इंसिट्यूशन में कोलने पड़ेंगे जैसे इंजिनियरिंग कॉलेजेस हैं हमारे इनकी सारी लेबोरेटरी को R&D सेंटर बनाना पड़ेगा और अभी हमारा जो खर्चा है R&D पे ये खर्चा हमें बढ़ाना पड़ेगा बहुत अफसोस है कि हिंदुस्तान के कुल GDP का एक प्रतिशत से भी बहुत कम हिस्सा जितने बड़े बड़े नेता आपको समर्थन भी देते हैं आपकी जो भी वक्त भी होता है आपकी बात को कहीं ना कहीं सच भी मानते हैं कि आइडिया ले राजीव दिक्षित बिल्कुल सही कह रहे है लेकिन वही नेता के पाऊ में नाइकी के जूते होते है तो बाते बाते करना बहुत आसान होता है शायद हो सकता है कि राजीव दिक्षित में भरोसा करते कि वो एक भी चीज वीदेशी का इस्तेमाल नहीं करते होंगे लेकिन उनके सामने जो हजारों लोग बैठे या तो उनके जो फोलोर कहते हैं अपने आपको वो लोग सिर्फ सुनने आते हैं बाते करते हैं आपके साथ लेकिन जब अपनी ऑफिस में जाते हैं तो वही विदेशी चीजों का इस्तेमाल तो उससे तो स्वदेशी की अभूमानना ही होती है मैंने अपने जीवन में ये कोशिश जरूर की है कि मेरे जीवन में ये विरोधा वासना आए कि मैं अगर सॉफट ड्रिंक के खिलाब बात कर रहा हूँ तो मैं सॉफट ड्रिंक ना पियों मैं विदेशी कमपनियों के खिलाब बात कर रहा हूँ तो नाइकी या एडिड़ीड आस के जूटे ना पहनो या ब्रैंड़ शर्ट और ब्रैंड़ पैन्ड़ तो फ़गर न पहनो मैं सवदेशी की बात कर रहा हूँ तो खादी पहनो मैंने तो कोशिश की है और दूसरे साथियों से भी कोशिश करवाने के लिए रात दिन में प्रयास करता हूँ राजी जी यहां पूछने की मतलब एक खास करके जिस तरह से डंपिंग हो रहा है मास प्रोड़क्शन की वज़ा से चाइना पूरे वर्ल्ड पे हावी हो रहा है तो कि टेक्नोलोजी मास प्रोड़क्शन के लिए हिंदुस्तान के पास इतना पॉप्रिलेशन है कही ना कही मैन पवर का सही इस्तेमाल नहीं हो रहा है जो इस्तेमाल करने में हर एक गवर्मेंट फेड रही है आप क्या मानते हैं ये बात सही है हमारे यां एंटी डंपिंग के लॉज है लेकिन वो इतने ढीले हैं कि हम उने लागू नहीं करा पाते मैं आपको एक छोटी जानकरी बताओं हिंदुस्तान में एंटी डंपिंग का डिपार्टमेंट देखने के लिए छे अधिकारी हैं और अमेरिका में एंटी डंपिंग का डिपार्टमेंट देखने वाले साड़े थीन सो अदिकारी है जबकि अमेरिका का साइज हमारे लगबग मैंने वर्ड के मार्केट में एक्सपोर्ट और उन सब जी डी पी और उसको देखेंगे एकॉनमी का साइज तो अभी कोई अमेरिका का साइज हमसे बड़ा नहीं है लगबग हमारे बराबरी आ गया है तो उनके आँ एंटी डंपिंग को सकती से लागू करने वाले साड़े थीन सो लोग है हमारे यहां सिर्फ छे लोग है और छे लोग भी लूले लंगने विकलांग एक दब तो भारत सरकार की इक्षा शक्ती बहुत कमजोर है और यह बात सही है कि चीन ने डंपिंग करके मार्केट को खतम किया है हमारी पूरी खिलोना उद्द्यों खतम हो गई चीन के कारण राजी इस वक्त वक्त बहुत कम है मैं आपको पुछना चाहूंगा कि जीस तरह से आपका अभ्यान इतना आइडियल अभ्यान है लेकिन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टों में स्वदेशी का जीकर भी नहीं किया क्या आप सबको एक ही तरह जुमें रखना चाहेंगे किस से उमीद है आपको हम थोड़े दिन में ऐसी परिस्तिती बना देंगे कि हर राजने तिक पार्टी के मैनिफेस्टों में सबसे पहला मुद्दा यहीं इस चुनाओ की बात कर रहे आप नहीं अगले चुनाओ अगले चुनाओ की बात कर रहे यानि क्या सोच सकते हैं कि राजने दिक्षित खुद का एक कोई पॉलिटिकल पार्टी लेके आए या तो किसी पार्टी में जुड़ना चाहते हैं नहीं ना मैं खुद का पार्टी लाऊंगा ना कोई पार्टी में जुड़ूँगा लेकिन समाज की तरफ से इतनी ताकत के साथ सोधीशी के मुद्दे को इस्थाफित करूँगा चीज में से कौन सी चीज आपको पसंद है कुछ उनकी जो एटिकेट्स हैं मैनर्स हैं वो कुछ काम के हैं जैसे बहुत सारे देश हैं जो स्वक्षता पसंद है साफ सुत्रे एकदम बढ़िया तरीके से भारत में वो हो तो अच्छा है समय की पावंदी बहुत है कई देशों में अनुसाशन उनकी आप बहुत अच्छा है तो ये चीजें तो ठीक हैं प्रोड़क्ट्स उनकी अच्छे नहीं है फाइन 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 समझ गया कि कही ना कई विदेशियों की जो एटिट्यूट है वो हमें गरांड करनी चीए नहीं कि सिर्फ कोई प्रोड़क्ट्स स्वच्छता अपना अनुसाशन अपना है लेकिन कोई प्रोड़क्ट हो सके उतना अवोइड करिया तैंक्यू अरे मच राजिव जी वगद देने के लिए बहुत बहुत शुक्राइए स्वधेशी अभ्यान ना प्रणेता राजिव दिख्षी जी ने तैंनों पूरो विश्वास चे कि आउनारा दिवस्वमा जरूर थी तैंना अभ्यान दवरा हिंदुस्तान ना दरेके दरेक नागरी को अने खास करीने राज नेताओ इवा एक स्टेज पर आऊशे कि जारे हिंदुस्तान मा स्वधेशी जेपन वस्तू ओचे तेनों प्रभाव मर्शे फरी मलिश्रू, नेक्स्ट एपीसोड में एक नवा आतीती साथे त्या सूरीजाप सनमस्कार थैंक्यू एरे माशे